चार दिन चार रेल हादसे। तारीख अठारह जुलाई दो हज़ार चौबीस, जगह गोंडा, उत्तर प्रदेश। तारीख उन्नीस जुलाई दो हज़ार चौबीस, जगह वलसाड, Gujarat. तारीख बीस जुलाई दो हज़ार चौबीस, जगह अमरोहा, उत्तर प्रदेश। तारीख इक्कीस जुलाई दो हज़ार चौबीस, जगह अलवर, Rajasthan. क्या कर रही है सरकार? चार दिन से हम रोज उठते हैं, अखबार उठाते हैं, खबर पढ़ते हैं तो एक और रेल हादसा हो चुका होता है। लगातार तीन बार कोई चीज हो जाए तो उसे हैट्रिक की उपमा दी जा सकती है, मगर रेलवे ने हैट्रिक भी पीछे छोड़ दी है। और ये तो हम बस बीते चार दिनों की बात कर रहे हैं, उसके पहले जो हादसे हुए हैं उन्हें तो अभी यहां गिना भी नहीं गया। क्या चल रहा है? रेल चल रही है या मजाक चल रहा है? चलिए, कोई क्षति नहीं होती तो कह भी देते कि हाँ मजाक चल रहा है, लेकिन ऐसा है नहीं। आए दिन ट्रेनें ट्रैक से उतर रही हैं, आपस में भिड़ रही हैं, कहीं लोगों की मौत हो रही है तो कहीं माल का नुकसान हो रहा है। सभी मामलों में जनता के पैसों से मजबूत हुआ रेलवे जो नुकसान उठा रहा है वो अलग। जो टैक्स का पैसा रेलवे के उद्धार के लिए लगना था, सुविधाएं बढ़ाने में लगना था, वो सब लग रहा है मलबा समेटने में, हादसे में क्षतिग्रस्त हुई ट्रेनों की मरम्मत करने में और दुर्घटनाओं के बाद मुआवजा देने में। रविवार की सुबह फिर एक ट्रेन हादसे की खबर आई। इस बार घटना Rajasthan के अलवर में हुई थी। इस बार एक मालगाड़ी ट्रैक से उतर गई। बीस और इक्कीस जुलाई की दरमियानी रात करीब ढाई बजे का वक्त था। एक मालगाड़ी अलवर मथुरा ट्रैक पर चल रही थी। गाड़ी को रेवाड़ी पहुंचना था, मगर रेवाड़ी से पहले ट्रेन को अलवर स्टेशन में रिसीव किया जाना था। इसी रास्ते पर वो अलवर स्टेशन के पास पहुंची और रात करीब ढाई बजे वो ट्रैक से डीरेल हो गई। मौके पर जायजे के लिए पहुंचे जयपुर डिवीजन के एडिशनल डिविजनल रेलवे मैनेजर यानी A D R M Manish Goyal ने क्या बताया, सुनिए।
ये एक गुड्स ट्रेन थी जो अलवर गुड्स शेड से निकली थी और अलवर स्टेशन पर इसे रिसीव किया जा रहा था। यहाँ से इसे रेवाड़ी भेजा जाना था। तो करीब ढाई बजे के आसपास ये पता चला न्यूज कि ये तीन डिब्बे डिरेल हो गए हैं इसके। ये गुड्स ट्रेन थी और रेवाड़ी जाना थी।
कारण देखिए, अभी तो कारण के लिए क्या होता है कि इसकी एक कमेटी बिठाई गई है। वैसे इसमें डिरेलमेंट जब होता है तो ऐसे डायरेक्ट पता नहीं चल पाता है, उसमें मेजरमेंट्स होते हैं ट्रैक के वैगन वगैरह के, तो एक बार कमेटी आके अपना चेक करेगी, उसके बाद ही इसमें कारण का पता किया जाएगा।
सर, इतनी चेकिंग होने के बाद में इतनी बड़ी लापरवाही हो गई।
नहीं, लापरवाही नहीं है, ऐसा नहीं है कि आप देखिए जयपुर डिवीजन में कोई ऐसा, अगर हम कहें कि इतनी गाड़ियाँ चलती हैं तो सालों से, मतलब एक साल में कोई पहला इंसिडेंस है और वो अनफॉर्चुनेट मतलब होना नहीं चाहिए, वो अलग बात है, पर ऐसा नहीं कोई लापरवाही की गई है।
अलवर के इस रेल हादसे में तीन डिब्बे ट्रैक से उतर गए हैं। यह हादसा अलवर के आर्ट्स कॉलेज के पास हुआ है। एक अच्छी बात यह है कि कोई पैसेंजर ट्रेन नहीं थी ये और खाली मालगाड़ी थी, इसलिए हादसे में जान माल की कोई हानि नहीं हुई है। अलवर माल गोदाम से खाली होने के बाद मालगाड़ी को अलवर स्टेशन ले जाया जा रहा था। इसी दौरान ये हादसा हुआ। करीब आठ से नौ घंटे तक रेस्क्यू ऑपरेशन चलने के बाद पटरी से उतरी ट्रेन को ट्रैक से हटा दिया गया। जब तक रेस्क्यू वर्क चलता रहा तब तक अलवर मथुरा रेल रूट बंद रहा। इसके करीब ही दिल्ली मुंबई रेल मार्ग भी होने की वजह से उसकी भी बाधित होने की संभावना थी, लेकिन क्रेन की मदद से डिब्बों को उस पटरी से दूर कर दिया गया था। हालांकि अलवर मथुरा रूट के प्रभावित होने की वजह से भी लोगों को दिक्कतों का सामना तो करना ही पड़ा, क्योंकि ये रूट इन दिनों खासा एक्टिव है। मथुरा में गुरु पूर्णिमा के दौरान गोवर्धन परिक्रमा करने अलवर और उसके आसपास के लाखों लोग जाते हैं। ऐसे में अलवर जंक्शन पर गोवर्धन मथुरा के सफर के लिए हजारों यात्री इकट्ठे हो गए। फिलहाल इस हादसे की जांच के लिए हर बार की तरह कमेटी गठित कर दी गई है। इससे बस एक दिन पीछे चलते हैं और Rajasthan से निकलकर UP का रुख करते हैं। वहां भी एक हादसा हुआ। UP के amroha में भी मालगाड़ी डीरेल हुई। इस दुर्घटना में मालगाड़ी के सात डिब्बे ट्रैक से पलट गए, जिसके बाद दिल्ली लखनऊ रेल लाइन ठप हो गई। ये गाड़ी बीस जुलाई की शाम लखनऊ से दिल्ली की ओर जा रही थी। जिस वक्त ये हादसा हुआ उस समय धमाका भी हुआ और इस धमाके को सुनकर वहां पर भीड़ जमा हुई थी। इससे एक दिन और पीछे चलते हैं। Gujarat के वलसाड़ में उन्नीस जुलाई को एक रेल हादसा हुआ। वलसाड़ से सूरत की ओर जा रही एक मालगाड़ी का एक डिब्बा पटरी से उतर गया। ये दुर्घटना मुंबई अहमदाबाद ट्रंक रूट पर हुई, जिसके बाद वलसाड़ सूरत स्टेशनों के बीच ट्रेन का आवागमन ठप हो गया। घड़ी में उस वक्त करीब तीन बज रहे होंगे और गौर करने वाली बात यह है कि उस समय रेल मंत्री Ashwini Vaishnaw वहां पश्चिमी रेलवे मुख्यालय में थे। मंत्री जी वहां रेलवे सुरक्षा और अन्य मुद्दों का जायजा ले रहे थे। इसके एक दिन और पीछे चलते हैं, यानी अठारह जुलाई को उत्तर प्रदेश के गोंडा जिले से चंडीगढ़ डिब्रूगढ़ एक्सप्रेस होकर गुजर रही थी। इस दौरान गोंडा में ही ट्रेन के सात डिब्बे पटरी से उतर गए। हादसा गोरखपुर रेलखंड के मोतीगंज बॉर्डर के पास हुआ था, मगर यह हादसा इस फेहरिस्त में शामिल अन्य हादसों से ज्यादा भयावह था। इसमें अब तक चार लोगों की जान जा चुकी है। पहले तीन लोगों की मौत की खबर आई थी, फिर चौथी मौत का भी पता चला। हालांकि चौथे शव की शिनाख्त नहीं हो पाई है। इस रेल हादसे में एक अपडेट ये भी है कि इसकी जांच रिपोर्ट भी आ गई है, जिसे हम विस्तार से आपको अगले वीडियो में बताएंगे। उस वीडियो का लिंक भी आपको इसके डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस पूरे मुद्दे पर आपकी जो भी राय है आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। आपके लिए तमाम जानकारी लेकर आए थे हमारे साथी शेख नावेद। मेरा नाम है विकास वर्मा। देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।